हेलो बच्चों, कैसे आप सब लोग? ये वीडियो स्पेशली उन बच्चों के लिए है जो क्या CS Executive के दिसंबर 23 एग्जाम में अपीयर होने जा रहे हैं। जैसे कि आपको पता है, अभी आपके पास अगर हम देखें अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, ये आपके पास कंप्लीट फोर मंथ्स हैं। और सी एस डब्ल्यू टी के जो जुलाई 23 के बच्चे हैं जिन्होंने अभी एग्ज़ाम दिए हैं, रिजल्ट विद इन ए वीक आ जाएंगे आपके। और जो बच्चे अभी रजिस्टर कर रहे हैं डायरेक्ट एंट्री रूट के थ्रू, ठीक है, और एग्ज़ाम देना चाहते हैं CS Executive के दिसंबर 23 में, अब वो डिसाइड नहीं कर पा रहे कि उनको ग्रुप वन देना चाहिए या ग्रुप टू देना चाहिए। ठीक है, अब हम बहुत ही ज़्यादा धर्म संकट में फंस गए हैं कि सर ग्रुप वन दें, ग्रुप वन में चार पेपर हैं, ग्रुप टू में तीन पेपर हैं। ठीक है, जैसे कि अब यहाँ पर देख सकते हो, ग्रुप वन में हमारे पास पहला पेपर है जी आई जी एल का, दूसरा paper company law and practice का है, तीसरा setting of business industrial and labour law का, सी ए एफ एम का है, corporate accounting and financial management का, हंड्रेड हंड्रेड मार्क्स के ये चार पेपर हैं। ठीक है, दूसरी तरफ यहाँ तो ग्रुप वन में हमारे पास चार सब्जेक्ट हैं, ग्रुप टू में हमारे पास सब्जेक्ट तीन हैं। ये हमारे को लालच दे रहा है कि हमें क्या करना चाहिए, ग्रुप टू देना चाहिए। ठीक है, जैसे कि पहला पेपर सी एम एस एल का है हंड्रेड मार्क्स का, दूसरा economic commercial and intellectual property laws का है हंड्रेड मार्क्स का, और तीसरा टैक्स लॉ एंड प्रैक्टिस का है हंड्रेड मार्क्स का। इसमें एक नहीं दो सब्जेक्ट है देखा जाए तो। पहला डायरेक्ट टैक्स सिक्सटी मार्क्स का, दूसरा indirect tax GST plus custom that is forty marks का। ठीक है जी, अब देखिए यहाँ पर लालच हमें सर ये आ रहा है, दु-, दुविधा हमारे को ये आ रही है, धर्म संकट में ये फंस गए हैं कि सर ग्रुप वन दें या ग्रुप टू दें। इसमें डिसाइड नहीं हो पा रहा कि डिसीज़न लेना क्या चाहिए, ग्रुप वन करना चाहिए या ग्रुप टू करना चाहिए, क्योंकि महीने हमारे पास चार हैं। ठीक है, दिसंबर का महीना एटलीस्ट मान के चले हमारे पास कुछ दिन हमारे, अ, प्री, कुछ टाइम हमारा प्री एग्जामिनेशन टेस्ट में भी अपना लगेगा, कुछ हमारे को ओ डी ओ पी में भी लगेगा। ठीक है, और छोटे मोटे मान लीजिए सर फेस्टिवल्स वगैरह आ जाएंगे, तो जिसमें आप मान के चलिए बीस दिन अप्रॉक्सीमेट आपके रह जाते हैं, क्योंकि हमारे दिसंबर लास्ट वीक में हमारे एग्ज़ाम होने वाले हैं, है ना। तो कहने का मतलब ये है कि चार महीने में ओवरऑल अगर हम बात करें कि चार पेपर की तरफ जाना चाहिए या तीन पेपर की तरफ। ठीक है, अब देखिए बच्चों, बड़ी सिंपल सी बात है, अगर आपका ग्रुप वन देखें, ग्रुप वन में बेशक आपको चार पेपर जरूर दिखाई दे रहे हैं। अब ये मत डिसाइड कीजिए, ये मैं आप हंड्रेड परसेंट मेरे कहने पर भी डिसाइड मत कीजिए, ये आप देखिए आपका सब्जेक्ट में किस तरीके से इंटरेस्ट है, आपका कौन सा स्ट्रॉन्ग एरिया है। ठीक है, अभी आपके पास टाइम है जब तक आपका पाँच से छः दिन रिजल्ट आने वाला है सी एस डबल टी का। ठीक है, तो उसके दौरान आपके पास टाइम है कि आप डिसाइड कर सकते हो। दूसरा, अब देखिए जैसे कि यहाँ पर आपके पास ग्रुप वन में जे आई जी एल है, कंपनी लॉ है, सेटिंग अप ऑफ बिजनेस एंटिटी, ठीक है, ये आपके पास कंपनी लॉ के साथ बहुत हेल्प करेगा, इजी पोर्शन है। तीसरा corporate accounting and financial management, ये चार सब्जेक्ट होते हैं। इसमें से मैं आपको कहूँगा कि कंपनी लॉ प्लस मतलब सेकंड प्लस थर्ड सब्जेक्ट जो है बहुत इंटरेस्टिंग है, दोनों एक दूसरे के साथ कोरिलेट करते हैं। चौथा paper corporate accounting and FM का प्रैक्टिकल है, ये आपका देखा जाए तो बहुत इंटरेस्टिंग है, प्रैक्टिकल है, ठीक है, और मज़ेदार सब्जेक्ट है, ठीक है। टेक्निकल जो बचता है वो company J I G L N J I G L बचता है, ठीक है। तो इसमें से अगर आपको लगता है कि ये दो सब्जेक्ट या तीन सब्जेक्ट या एक सब्जेक्ट आपको यहाँ पर देखा जाए तो चारों के चारों सब्जेक्ट इंटरेस्टिंग है, ठीक है, बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग नहीं है, चार महीने में तैयार हो सकते हैं, बहुत ईजीली तैयार हो सकते हैं, विद तसल्ली से तैयार हो सकते हैं टेस्ट सीरीज़ के साथ, ठीक है। ग्रुप टू में देखा जाए आपको बेशक एक सब्जेक्ट कम लग रहा होगा, बट आप मान के मत चलिए कि ग्रुप थ्रू टू में सब्जेक्ट कम है, क्योंकि टैक्स लॉ काफ़ी लेंथी होता है, ठीक है, जीएसटी भी है, वो भी अपने आप में जीएसटी कस्टम अपने आप में एक सेपरेट सब्जेक्ट है। तो अप्रोक्सीमेट अगर फ़ायदा होगा भी तो बीस पच्चीस परसेंट, बीस पच्चीस मार्क्स का आप कह सकते हो। आप कह सकते हो ये सौ नंबर का नहीं, ये अपने आप में डेढ़ सौ से डेढ़ सौ प्लस मार्क्स का सब्जेक्ट है ये, ठीक है जी। क्योंकि अगर आप इसी डायरेक्ट टैक्स को सी एम में इंटरमीडिएट में देखोगे ना, वहाँ पर हंड्रेड मार्क्स का आता है, ठीक है। पर आप इस चक्कर में मत पड़ो, आप ओवरऑल देखो कि कौन सा, क्योंकि पेपर फाइव भी बहुत ज़बरदस्त सब्जेक्ट है, सिक्स भी ज़बरदस्त सब्जेक्ट है, मतलब कोई भी आ, सारे सब्जेक्ट अच्छे हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पर डिसाइड टाइम कंज्यूमिंग है, खास करके पेपर नंबर सिक्स आपका टाइम कंज्यूमिंग है, इसी I P L, ठीक है जी। तो आपको डिसाइड करना है, मेरे अकॉर्डिंगली आपको ग्रुप वन देना चाहिए, क्योंकि ग्रुप वन में आपका एक प्रैक्टिकल सब्जेक्ट आ जाता है, बाकी कंपनी लॉ है आपका सी एस स्टूडेंट्स का सबसे फेवरेट सब्जेक्ट होता है, ठीक है। और पेपर नंबर थ्री भी कंपनी लॉ के बहुत सारा पोर्शन जो है कंपनी लॉ बेस्ड है, ठीक है। इसलिए मेरे अकॉर्डिंगली जो मेरी अगर आप सजेशन मानो तो ग्रुप वन ही देना चाहिए, क्योंकि इसमें आपको पूरा का पूरा बहुत ही इंटरेस्टिंग पूरा का पूरा सिस्टमेटिकली मिलेगा आपको, जो आपके सी एस कोर्स के साथ रिलेट करता हुआ, ठीक है। अब एग्ज़ाम के लिए मंथ्स कितने हमारे पास, चार महीने हैं। चार महीने में आप बहुत बढ़िया तरीके से तैयारी कर सकते हो। और अगर आप हमारे तरीके से चले, जैसे हम CS Executive की क्लासेस वीडियो लेक्चर अवेलेबल करते हैं, बहुत ही अफोर्डेबल प्राइजेस पे high quality video lecture plus doubt session के साथ, वीकली डाउट सेशंस होते हैं पूरे हर सब्जेक्ट के ऊपर, ठीक है। और पर आपको गाइड किया जाएगा एक एक सब्जेक्ट के लिए किस तरीके से आपको तैयारी करनी है, किस तरीके से प्रॉपर रिवीजन करनी है, सब कुछ ए टू जेड बताया जाएगा।
ठीक है बच्चों, जो बच्चे क्लासेस बाय करना चाहते हैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहाँ से डायरेक्टली क्लिक करके बाय कर सकते हैं। बहुत ही अफोर्डेबल प्राइसेस पे अवेलेबल हैं। ठीक है बच्चों, और जो बच्चे हमारे चैनल में नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। Thank you.